एक और मज़ेदार वीडियो के साथ आप सबका स्वागत है रोबोट से लिकर गाड़ी तक आजकल बाजार में हर तरीके के खिलोने मिल जाते हैं जसके लिए बच्चों के जिर्थ के बारे में क्या ही गए कुछ ऐसे खिलोने भी हैं जो बच्चों के साथ बड़ों को भी आकरशित करते हैं और हो भी क्यों न यह ही इतने मज़ेदार तो आईए आपको दिखाते हैं कुछ ऐसे ही टोईज मिलिए एबो से एक बहुत ही प्यारा पालतो कुट्टे की तरह दिखने वाला रोबॉट जिसका प्यारा बेहिवियर उन्हें उसकी रूजमरा की जिंदिगी में खुशियां ला सकता है सूनी द्वारा बनाएंगा इस रोबॉट की आँखों में OLED का इस्तिमाल किया गया है और नाक और इसके पिछले हिस्से में कैमरे लगे हुए हैं साथे इसके सेर पर और पीछे के हिस्से पर सेंसर्स भी हैं जिसकी मदद से ये अपने ओनर के हर एक काम को मैसूस कर सकता है माइक्रोफोन और अने टेक्नीक्स के साथ साथ इसमें इस्तेमाल किया गया है आर्टिफिशल इंटेलिजिंस जिससे के बाहरे दुनिया के तरीकों को सीख सकता है जिया आईक्यू ट्रूपोस टीटी सिक्स सिक्स सेवन अपने रेमूट कंट्रोल कास तो देखे हुंगी पर जड़ा इस नए और यूनीक डिज़ाइन को देखे या रेमूट कंट्रोल कार टो हैं ही साथ एक ट्रांस्फॉर्मर भी है बस एक बटन दबाते ही ये कार ट्रांस्फॉर्म होकर रोबॉट बन जाता है है ना मसेधार बात चमकदार रोशनी के साथ ही काफी शांदार है और इसमें रचार्जिबल बैटरी लगे हुई है रिमोट की वदद से इसे किसी भी डिरेक्शन में नियंतृत करना बहुत आसान है और इसका साउंड भी काफी डायनामिक है इसके छे अलग-अलग मॉडल्स हैं और इसके कीमत करीब 7000 रुपे से शुरू होते है यह दुनिया का पहला रोबोटिक किट जिसे आप अपने हाथ से नियंतृत कर सकते हैं जिरो आयोटी मोटर मॉड्यूल के साथ आता है जो स्मार्ट गलब्स की मदद से वाइरलेस तरीके से नियंतृत की जा सकते हैं आप इसे फोन के साथ जोड सकते हैं और जीरो मोबाइल अप इसके इस्तेमाल को काफी आसाइन बनाता है सिंसर से लैस इस रोबोटिक किट को आप अपने आवाज से भी कंट्रोल कर सकते हैं रोबोट और गलब्स दोनों में रिचार्जबल बैटरी का इस्तेमाल किया गया है जिसे पूरी तरह से चार्ज हो जाने के बाद पांच गंटे तक इस्तेमाल में लाए जा सकता है और जबाट ये कलर्स को देख सकता है और अगर आप मारकर से पेपर पर कुछ भी लाइन ड्रॉ करते हो तो ये उस लाइन को फॉलो करता है इसमें रिचार्जबल बैटरी इसका इस्तेमाल किया गया है स्पेरो आर्वी आर स्पेरो कमपनी द्वारा बनाये गया ये चार पहियो वाला एक मज़ेदार प्रोग्रामेबल रोबॉट है जो किसी टाइंग की तरह देखता है और कहीं पर भी चल सकता है इसके आगे और पीछे की तरह फ्लाइट्स लगे हुई है और कलर सेंसर्स और लाइट सेंसर्स की मदद से ये कम्यूनिकेट कर सकता है स्पेरो एडियू आप की मदद से इसे प्रोग्राम किया जाता है और इसमें पारफुल मोटर और रिचारजिबल बैटरी लगी हुई है इसके उपर प्लास्टिक का एक कवर लगा है और इसे किसी भी डिरेक्शन में मूव किया जा सकता है दोस्तों आप इनमें से कौन से टोई खरीदना चाहेंगे मुझे कॉमेंट में जरूर बताए दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर ऐसे ही रोमांचक और मज़ेदार वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन जरूर दबाएं थैंक्स वोचिंग बाबाई